हेलो फ्रेंड्स, बात करेंगे Srestha Finvest लिमिटेड के बारे में, जो कि छोटा कंपनी है लेकिन बड़ी चाल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। क्योंकि फ्रेंड्स पिछले दो क्वार्टर में तो कंपनी ने सेल्स काफ़ी शानदार दिखाया है, तो अनुमान यही है कि इस बार भी कंपनी ज़बरदस्त सेल पेश कर सकता है। अगर कंपनी का सेल्स बढ़ेगा तो डेफिनेटली प्रॉफिट के फ्रंट पे भी कंपनी अच्छा ग्रो करता हुआ नजर आ सकता है। तो किस तरह के रिजल्ट्स रहे वो हम समझते हैं, और इस बार किस तरह के रिजल्ट्स आ सकते हैं और आगे की चाल किस तरह की नज़र आ सकती है समझते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो में अंत तक बना रहे। कंपनी के कारोबार की बात करें तो यह कंपनी लोन्स प्रोवाइड करता है, फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट्स में कारोबार करता हुआ देखने को मिल रहा है। मार्केट कैप की बात करें तो तकरीबन इक्यासी करोड़ के आसपास का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू दो रुपये का है। और यहाँ पे अगर मैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करूँ तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले दो क्वार्टर में कंपनी ने सेल्स में काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट दिखाया है, आप देख सकते हैं। जो कि अगर हम 2021 से देखें तो पिछले दो क्वार्टर में ही कंपनी ने काफ़ी बढ़िया सेल्स दिखाया है, यानी कंपनी का कारोबार आज कहीं ना कहीं अच्छा चल रहा है, तो यहाँ पे सेल्स में इजाफा देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में कंपनी अच्छा प्रॉफिट भी करता हुआ नजर आ सकता है फ्रेंड्स। और अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हम 2016 से देखें तो इस बार कंपनी ने काफ़ी अच्छा सेल्स दिखाया है। अभी भी रिजल्ट्स आना बाकी है, उससे पहले ही छः करोड़ के आसपास का तो सेल्स हो चुका है। तो जैसे ही यहाँ पे ये रिजल्ट्स के सेल्स आ जाएंगे तो हो सकता है तकरीबन आठ करोड़ के आसपास का सेल्स हो जाएगा इस साल का। तो आप देख सकते हैं 2016 से कभी भी इतना सेल्स कंपनी का नहीं हुआ है, तो इसका पॉजिटिव इंपैक्ट शेयर प्राइस के ऊपर देखने को मिल सकता है। और साथ में देखा जाए फ्रेंड्स तो रिसेंटली कंपनी तकरीबन 50 करोड़ के आसपास का फंडिंग का भी प्लानिंग करता हुआ नजर आया था, तो ये भी एक कंपनी के लिए एक बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रिगर देखने को मिल रहा है। और अगर हम टेक्निकली भी चार्ट्स के ऊपर एक नजर करें तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं लोअर लेवल से एक अच्छी रिकवरी स्टॉक्स में देखने को मिल रही है और जो प्रीवियस हाई है वो ब्रेक होते हुए देखने को मिल रहा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ से एक बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। डेढ़ रुपए के ऊपर स्टॉक सस्टेन करता है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे दो रुपये और ढाई रुपये तक के भी नजर आ सकते हैं। तो इस स्टॉक्स के ऊपर फ्रेंड्स आपकी नजर होनी चाहिए और किसी तरह को इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी जरूर सलाह लेनी है, जो कि पेनी स्टॉक है। पेनी स्टॉक में रिस्क एंड रिवॉर्ड दोनों ज़्यादा रहता है, तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की भी जरूर सलाह लें, उसके बाद किसी भी तरह को इन्वेस्टमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।